गुद मॉर्णी कैसे हो आप सबी टाइम हो चुका है अभी बारा बजने वाले हैं और दोपैर के बारा बजने का टाइम हो चुका है लेकिन अभी तक ना खाने पिने भी कोई तयारी मैं नहीं कर पाए थी और अभी साथ साथ बात करते करते ही कर रही हूं क्योंकि वीडियो करना काफी जडरूरी था तो बस अभी चुटको को है न मैंने नहलाया नहला के उसको रेडी करके उसको हो गया मतलब आदा पोना घंटा करीब लेकिन वो सोने का नाम ही नहीं लेग जाजा था तो बस अभी अपनी जरब से उसको सुला के बहार आए ती यहां पर आवाज मुझे अपनी म्योट करनी पड़ी क्योंकि पीछे ना भजनों की आवाज आ रही थी तो उससे कोपिराइट आने का डर रहता तो जैसे ही मैं बात कर रही थी उसके बाद भजन चलने शुरू गए तो उस टाइम मैंने ध्यान नहीं दिया तो थोड़ी थोड़ी आवाज आ है तो इसलिए मैं आ काफी दिन से बनाई नहीं रही थी और आज जो हैना काफी सारी सब्जीयां थी घर पे गाजर मतर अलू गोभी और सर्दी में तो हैना यह सारी सब्जे जब तक ना ओना तब तक बनाने का मन भी नहीं करता ता तो एक दोई अपने पास आलू टमार्ट और जबकि मैं चावल बहुत बनाती थी पहले तो निश्चे को यह लगता है कि चावल ममा ने बिलकुल बनाने छोड़ दिये इसके पापा का तो ऐसा बन जाएं तो खा लेते हैं लेकिन स्पेशल कहके कभी नहीं बनवाते के बहीं चावल बना ले क्योंकि आदमियों को शायद मेरे इसाब से थोड़ा कम ही लोग ऐसे होते हैं जिनें पसंद होते हैं चावल बगरा वैसे खा ये सारे चीज़ लेते हैं नमगिन चावल बिखा लेते हैं कड़ी चावल राजमा चावल लेकिन बन जाएं तो अपने मुझे कभी नहीं बोलते तो फिर मेरे को भी ये था कि मुझे तो खाने नहीं हैं और निश्चे के लिए मैं बनाना भूली जाती थी तो आज निश्चे ने बोला तो फिर उसके लिए चावल बनाई दिये हैं और सब ही खा लेंगे मतलब जब बने हैं तो और अभी इस टाइम पे है ना मैं गई गई थी वो अंटी आ चुकी थी क्योंकि उस दिन जो है ना मैंना अंटी को यह बोला था कि अंटी आप फिर आ जाना क्योंकि अभी मैंने ना तो सूट निकाल रखा ना मुझे पता था कि आज दो गड़ आएगी तो फिर उस दिन तो मैंने सिर्फ इनको पचास रुपे द तो फिर हम नहाने में भी अच्छे से मतलब बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते चट पट करके बस फटा फट से नहा के आना पड़ता है और दूसरी साइड में मैं कुछ कपड़े रखे गई थी तो बस वो कपड़े मैं पीछे फैला रही हो तार पे क्योंकि अंटी तो मम्मी के साथ बैठी है और बैठी ही रहेंगी अभी तो बात बात कर रही है तो आराम से जो है ना मैं निकाल लूँगी अब सूट साड़ी अंदर जाके साड़ी नहीं सूट ही निकाल लूँगी क्योंकि इन्होंने सूट ही बुला था और यहां पे थोड़ा सूटों क पहनावा जादा है तो सूट ही निकाल दूगी है क्योंकि किसी को देने का फायदा तब ही होता है देना ऐसी ही चीज़ जाये है जो इनसान पहने भी देखो मेरा तो मानना यही है कि जरूरी नहीं है कि सिर्फ अपनी सगे सगे हैं तो भई देखो उनको अच्छा दो या फिर भार के हैं तो उनको ऐसा वैसा दे दो नहीं मुझे तो बलके ये लगता है कि इनसान कहीं बैठेगा कहीं जाएगा और दो जगह दिखा भी दे की भई ये उनके से मिला है नहीं बहुत अच्छा दिया है बहुत अच्छा पैनला एक सूट दे रखा है और वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर ले और अब यहां पर को दिखा देती हूँ कि मैंने ना पैंच्छा निकाला थी बिन्स और पैक वाला था क्योंकि पाईंच्छड तो आपको पता है इत्वह इस jalka भारी होता है tam ma ideas का आपने मुझे दिया, मैंने हागी किसी और को दे दिया, फिर उसने किसी और को दे दिया, ऐसे घूम फिर के कई बार तो वापिस भी आ जाता है अपने पास, और ये अंटी के 500 रुपे रख दिये हैं और ये मैंने सूट निकाला है, जैसे मैंने उस दिन अपने चाचा जी की लड़की के लिए निकाला था ना सेम वैसा ही सूट है और देखो मेरी शौप आपको पता ही है तो एक एक सूट जो है ना कई-कई पीस मिल जाते हैं तो इन आंटी को भी वस मैंने यही सूट दिया क्योंकि वो फिर मतलब अगर कुछ दो भी अलगा और फिर अगला बंदा इन वही शौप पे हैं बस कुछ सूट ना मैंने इन से मंगवा के घर पर रख लिये थे कि अगर देने लेने पड़ेंगे तो फिर आप ले आना क्योंकि जब प्रोग्राम करेंगे उस तक तक तो मैं खड़ी हो जाऊंगी बिलकुल फिट हो जाऊंगी ना तो फिर मैं खु मेरे सूट तो उल्टा ले जा वे टारीब की बार मने साडी दे दे और मैंने नीकाल रगए लगए 2 अब भात कि पिसी कि साइडे में 2nda चलते हैं साड़ी तो मेरे पास न हलकी भारी हर तरह की मिल ही जाती है ज़्यादा तर घर पे और क्योंकि आना जाना देखो कहीं न कहीं जैसे लगाई रहता है तो फिर वहां से हर तरफ से साड़ी ही मिलती है तो बस अंटी के लिए भई मैं साड़ी निकाल रहे हूँ और अंटी नहीं बोला था कि मतलब ऐसे निकाल दी हो जो आने जाने में सिंपल सी पहन सकें भई लड़की के लिए क्योंकि अंटी तो पहनती नहीं है कि मैं अपनी लड़की को दे दूँगी मैं एका ठीक अंटी तो फिर मैं साड़ी निखालती हो जोड़ती हो अगर आपको पसंद आए तो साड़ी ले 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 ना परना फिर ये सूटी ले जाना आप तो चलो भई अब चलते हैं और दिखाते हैं बाहर की सूट पसंद आया या साड़ी पसंद आई क्योंकि मैंने तो देखो दोनों यह उप्षन रख दिया अब उनके सामने और अब मैं अंटी को साड़ी दिखा दूंगी जो भी उनको सही लगेगा वो ले लेंगी क्योंकि साड़ी सारी अच्छी होती हैं तो फिर बोले कि ठीक है तो यह साड़ी देदेव की बार आप सभी लोग आपका स्वागत था नई चैनल वाली वीडियो में अगर आपको वो वीडियो अच्छी लगी हो तो फिर लाइक और सब्स्क्राइब कर दिए और अभी रात के बाद तो फिर इनोंने का कि लेट हो जाएगा खाने के लिए तो मैं तयारी कर देता हूँ जब तक बैड पे बैठे बैठा ही सर्दी आज बहुत जादा है बहुत ही जादा कई दिन से धूप निकल रही थी लेकिन आज एक तम से अचानक से मोसम ठंडा वाला हो गया हवा चल रह जब गाजर चीलेंगे ना नहीं पीछे जागे देखो आप शायद गाजर चीलेंगे ना उल्टा चीलते हैं मतलब जैसे हम चीलते हो उससे बिलकुल अलग तरीके से यह चील रहे थे तो इनोंने यहां बैठे बैठे ने सबजी कार दिया वो धन्याब साइड में देखी र पा गए थे प्रोग्राम में मामा के घर मामा के घर था यह कादिशी का उदापन तो वहां से आया था इस सूट का न मुझे कलर प्यारा लग रहा है डार्क एकदम डार्क ब्राउन कलर है बिलकुल कोफी कोफी सा शेड है इसका मुझे कलर मतलब यह वाला कलर मैंने पहना न यहां पर शुरू कर दिया इन्होंने आटटा लगाने का काम क्योंकि आटा गुदने का काम जा नहीं किया ज्यादा तर मतलब इस टा часть पर अब तो जो है ना मैं मतलब शुरू कर दूंगी और कर भी दिया है जब तक ये वीडियो आप देख रहे हो ना तब तक लेकिन इस बीच में जो काम किया वो इन्होंने बहुत किया बहुत ज्यादा इन्हें आता भी नहीं था लेकिन फिर भी मतलब कोशिश की इन्होंने और देरे-देरे अपना काम चला प्रहणा बढ़े जो को फिर भी तो आपको तो पताई है आपके साथ तो सारी जर्नी जो है मेरी शेयर होती है लेकिन मैं मतलब फिर भी बोलना चाहती हूँ बार-बार कि इस बीच में मेरा सबसे जादा प्रिती ने किया क्योंकि जो शुरुआती काम होता वो बहुती मुश்किल होता है जो शुरुआती दिन होते हैं तो जो सबसे मुश्किल के सबसे जादा कस्ट के दिन थे पृत अच्छे से निकाले और फिर उसके बाद मम्मी ने किया मेरा काम और इन्होंने किया क्योंकि जब मैं वहाँ चले गी थी तो यह फिर करेंगे ही क्या लेकिन जब मैं यहाँ थी तो मुझे हाथ पकड़ पड़के उठाना बैठाना वाश्रूम तक लेके जाना यह सारी चीज़े जो है ना इन्होंने ही मेरी की थी और मतलब मैं कब भी नहीं बूल सकती अपना यह वाला टाइम कि हाँ भई किसी मतलब जब मुझे ज़रूत थी तो यह दो तिन लोग जो है ना मेरे काम आये थे पता है इसी को कुछ लोग ना नाम दे देते हैं कि गुलाम हो गया सारे की सारे काम करने लग गया घर के है ना जब आद भी इस तरीके से औरत की हैल्प करने लग जाए तो लेकिन मैं तो ये मानती हूं कि जो मजबूरी में भी ना काम करें तो फिर वो मतलब उस इनसान का फाइदा यह क्या इपने साथ रहने का है लेकिन इन्होंने मतलब बहुत अच्छे से काम किया है मतलब फालतों भी परवा निकरते हैं कुछ बोले या ना बोले और ये भी कोई काम जो है ना तो मैं शोक में करवारी हूँ इनसे और ना ये शोक से कर रहे हैं क्योंकि आप देखी सकते हो इन्होंने किस तरीकी साथा गुंदा है किस तरीकी से सबजी काटी है मतलब इन्हें नहीं आता काम करना कि भई ये अपनी मनमर्जी से या फिर चाव से शोक से कर ले हाँ लेकिन मजबूरी में जैसे तैसे अपना काम चला लिया भई तो वही जो ना बड़ी बात है और पताईए तो यह यह कह देते हैं कि अपने घर का काम है में कैसी श्यरम है ना लोग तो बोलने वाले तो पता नहीं क्या क्या बोलते रहेंगे बोलने वालों की बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देते बोलने दे बोलने वालों को चाहिए कोई कमेंट में बोले या फिर कैसे भी बोले नहीं सुनने चाहिए फालतू की बाते और जब तू कर सकती है भई अपने घर का काम तो मैं क्यों नहीं कर सकता बीच मैं दुआब हूँ निश्चे चोड़े वो आया घर देख यह पर इसमें छोटे ने जल्दी देख यह और निश्चे को यहाँ पे यह लग रहा था कि मैं ना इनकी फोटो कहिछ रही हो दोना भाही हो की निश्चे बार-बार मुझे भीच भीच कि मैं को यह भीच बूले जा रहा है ओ ममा खिचो ना ममा किच अना मैं का बेटा कहिछ नी दीए फोटो विडियो बना रही हूं भी मैं आपकी और वही मिटन्स को देखके ना आप छुटकू के और हास नामत क्योंकि पता ही है ना हाथ मार मार के निकाल देता है इदर उदर फिर जो मेरे सामने आता है ना मैं वही पैना देती हूं दूसरे हाथ में और अभी ना एक छोटा सा फूल रखा था गोबी का तो यह बोले कि यार आज मेरा गोबी के प्राठे काने का मन है है ना क्यान गोबी के प्राठे कहले और स्टम शोटार एक्राषच्थ if you have it तो पर जाए अंगे काअ पुले है और अगल था और कि यहन से प्रेस्टास्स की सरक अभी कि अगर गोबी के प्राठे के लिए मैंने बबाश्य है ए